हेलो चिल्ड्रन, कुसुम मैम की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम फोर्थ क्लास के विषय परिवेश अध्ययन का पाठ तेरह है कानाबाती कुर्र में आने वाले कुछ बहुविकल्पीय प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें ताकि आपको पाठ अच्छी तरह से समझ में आ जाए और आप इन में आए हुए सभी प्रश्नों के जवाब आसानी से दे पाएँ। एक और बात, अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अब देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है, किस जीव के कान बाहर नहीं होते? ऑप्शन दे रखे हैं कौवा, ख ऑप्शन है गाय, ग तोता और घ ऑप्शन दे रखे हैं क और ग दोनों। क और ग दोनों का मतलब है कौवा और तोता दोनों ही। तो बताइए बच्चों, किस जीव के कान बाहर नहीं दिखाई देते? हाँ, पक्षियों के नहीं दिखाई देते, है ना। गाय के तो बड़े बड़े कान होते हैं, बाहर दिखाई देते हैं। तो बताओ कौन सा ऑप्शन आना चाहिए? हाँ, ऑप्शन आएगा यहाँ पर घ, यानी कि कौवा और तोता जो ये पक्षी हैं इनके कान हमें बाहर दिखाई नहीं देते। लेकिन मुझे ये बताओ, क्या इनके कान नहीं होते? हम्म, कान तो होते हैं बच्चों, लेकिन बस हमें दिखाई नहीं देते हैं। अब यहाँ पर देखिए आगे पूछा इसने, कुछ जीवों के शरीर पर बाल होते हैं जैसे भेड़, बकरी आदि, परंतु कुछ जीवों के शरीर पर बाल नहीं होते। निम्नलिखित में से ऐसे कौन से जीव है, यानी जिनके शरीर पर बाल नहीं होते ऐसे जीव पूछे हैं इसने। तो बताइए, ऑप्शन दे रखा है छिपकली, ख ऑप्शन है गिरगिट, ग केंचुए और घ ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका ऑप्शन जो है सही वाला वो आएगा घ उपरोक्त सभी, यानी कि छिपकली, गिरगिट और केंचुए, इन जीवों के शरीर पर बाल नहीं होते हैं। अब आगे क्वेश्चन पूछा है इसने कि जो जीव पेड़ पौधे और उनके भाग या घास फूस खाकर जीवित रहते हैं वे कहलाते हैं, वे क्या कहलाते हैं ये पूछा है। तो ऑप्शन दे रखा है शाकाहारी, ख ऑप्शन दे रखा है मांसाहारी, ग ऑप्शन दे रखा है सर्वाहारी और घ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर एक बात मैं पहले समझा देती हूँ बच्चों आपको कि तीन तरह के जीव होते हैं, एक हैं शाकाहारी, एक होते हैं मांसाहारी और एक होते हैं सर्वाहारी। सबसे पहले इन बातों को ध्यान से सुनिए। मांसाहारी कौन होते हैं? जो मांस खाते हैं।
और शाकाहारी कौन से होते हैं? शाकाहारी होते हैं जो जीव पेड़ पौधे या उनके भाग या घास फूस खाकर ही जीवित रहते हैं, वो शाकाहारी होते हैं। और एक होता है सर्वाहारी। सर्वाहारी का मतलब होता है कि जो घास फूस पेड़ पौधों से बने हुए इनके हिस्से ये भी खा लेते हैं और मांस भी खा लेते हैं, वो दोनों ही चीज़ें खाते हैं, तो वो सर्वाहारी में आ जाते हैं। तो अब बताइए मुझे इसका आंसर कौन सा आएगा? जो जीव पेड़ पौधे और उनके भाग या घास फूस खाकर जीवित रहते हैं वो क्या कहलाते हैं? शाकाहारी। वेरी गुड, आंसर जो है हमारा ऑप्शन आएगा यहाँ पर क। अब इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है इसने, केवल मांस खाने वाले जीव मांसाहारी होते हैं, निम्न में से कौन से जीव मांसाहारी है? ऑप्शन दे रखा है हिरण, ख गाय, ग शेर और घ खरगोश। ये आंसर तो आप इजीली बता सकते हैं बच्चों, है ना? क्या है ऑप्शन? ग शेर। शेर जो है वो मांसाहारी में है, वो केवल मांस ही खाता है। अब आगे पूछा गया है कि शाक वनस्पति खाने वाले शाकाहारी, मांस खाने वाले मांसाहारी और ऐसे जीव जो मांस और शाक दोनों खाते हैं उन्हें कहते हैं सर्वाहारी। निम्न में से कौन सा सर्वाहारी है? तो बताइए बच्चों। हम्म, शेर तो मांसाहारी में आ जाता है, है ना, केवल मांस खाता है। कुत्ता, कुत्ता किस में आएगा बताओ? हाँ, कुत्ता मांस भी खाता है और शाक शाकाहारी में भी आ जाता है, शाक वनस्पति भी खाता है, है ना। और ग गाय दे रखा है, गाय किस में आती है? शाक वनस्पति खाने वाले में यानी शाकाहारी में, और हाथी भी शाकाहारी में। तो सर्वाहारी में कौन है? कुत्ता। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन आएगा ख, कुत्ता जो है वो सर्वाहारी में आता है, वो शाकाहारी वाली चीज़ें भी खाता है और मांसाहारी वाली भी, है ना। तो ये दोनों में जो दोनों चीज़ें खाता है, मांस मछली जैसे ये भी और शाक सब्जियां भी खाता है, वो सर्वाहारी होते हैं। तो हमारा ऑप्शन यहाँ कुत्ता ख आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि किस जानवर के कान बड़े और पंखे जैसे होते हैं? ऑप्शन दे रखा है हाथी, ख जिराफ, ग बकरी एंड घ दे रखा है कान। तो बच्चे आप समझ ही गए होंगे, हाँ बड़े बड़े कान होते हैं हाथी के। तो यहाँ ऑप्शन आएगा क।
अब इसी तरह से यहाँ पर आगे पूछा गया है कि जल में रहने वाले जीव है मछली, मेंढक, कछुआ आदि, इन्हें कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं? उभयचर, ख ऑप्शन दे रखा है जलचर, नभचर या थलचर। तो जो जल में जो जीव रहते हैं बच्चों, उन्हें जलचर कहा जाता है। ऑप्शन यहाँ पर आएगा ख, जलचर। अब इसी तरह से आगे इसने पूछा है, निम्न में से कौन सा जीव उभयचर है? मेंढक, मक्खी, चूहा या कोई नहीं? तो सबसे पहले तो उभयचर क्या होता है, कौन से जीव होते हैं ये जानिए। ऐसे जीव जो जल में भी रहते हैं और जो थल पर भी रहते हैं वो उभयचर होते हैं। तो इनमें कौन सा जीव है ऐसा? वो है मेंढक। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा आएगा क, ये जीव उभयचर है। अब आगे कहा है इसने कि निम्न में से थलचर कौन नहीं है? थलचर यानी कि जो जमीन पर रहता है, धरती पर रहता है। ऑप्शन दे रखा है घोड़ा, मछली, हाथी, छिपकली। तो इनमें जो मछली है बच्चों वो थलचर नहीं है। कौन है ये? ये है जलचर, यानी कि जल के बिना तो मछली रह ही नहीं सकती, है ना। यहाँ ऑप्शन हमारा आएगा ख। अब आगे है हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर है, उसी तरह हरियाणा का राज्य पक्षी है। ऑप्शन दे रखा है नीलकंठ, नील गाय, काला तीतर या काला हिरण। तो मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है और हरियाणा का जो राज्य पक्षी है वो है काला तीतर। तो यहाँ ऑप्शन कौन सा आएगा बताओ? हम्म, ग ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा। अब आगे है कि हरियाणा का राज्य पक्षी काला तीतर है, उसी तरह हरियाणा का राज्य पशु है। राज्य पशु पूछा है इसने, कौन सा है? ऑप्शन दे रखा है बाघ, हाथी, बारहसिंगा या नीलगाय। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा आएगा घ, नीलगाय। नीलगाय जो है वो हरियाणा का राज्य पशु है। अब आगे क्वेश्चन है, जिस प्रकार राष्ट्रीय पुष्प कमल है उसी प्रकार राष्ट्रीय पशु क्या है? सभी बच्चे जानते ही होंगे राष्ट्रीय पुष्प कमल है, है ना। और राष्ट्रीय पशु का नाम, हम्म, ऑप्शन दे देती हूँ, चीता, हाथी, हिरण और बाघ। अब बताइए। हाँ, बाघ। वेरी गुड। ऑप्शन यहाँ पर आएगा घ। तो बच्चों, आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम और नए लेसन के साथ मिलेंगे। तो हम फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए बाय बच्चों।